Hello my dear friends, welcome back my YouTube channel Sudha's Home. Friends, आज हम आपसे बहुत ही टेस्टी, लाजवाब और आसान तरीके से बनने वाले
katlambe ki recipe शेयर कर रही हूँ। यह dehradun की प्रसिद्ध रेसिपी है और ये पंजाबियों को बहुत पसंद आती है
और ये डिश खाने में बहुत ही क्रिस्पी एंड टेस्टी लगती है।
इस डिश को बनाने वाले हैं बहुत ही आसान तरीके से और कुछ खास टिप्स के साथ। सो फ्रेंड्स,
आप प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा
कि आपको ये मेरी डिश कैसी लगी। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए बनाना शुरू करते हैं। katlambe बनाने के लिए हमें चाहिए होगी मैदा। तो ये हमने एक कप मैदा लिए। मैदा को हमने पहले छान कर ले लिया है। सबसे पहले फ्रेंड्स हम इसका डो लगाकर तैयार करेंगे। उससे पहले हम इसमें ऐड करते हैं आधा छोटा चम्मच नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार ही डालें। और इसके बाद हम इसमें ऐड करते हैं दो बड़े चम्मच कुकिंग ऑयल। बस अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला देंगे और इसका सॉफ्ट डो लगाकर तैयार करेंगे। सारी चीज़ें अच्छे से मिलने के बाद हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका डो लगाकर तैयार करेंगे। एक साथ पानी इसमें बिल्कुल नहीं डालेंगे। फ्रेंड्स, ये डिश खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। पसंद आने पर नीचे दिए हुए रेड बटन को ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा। साथ ही में बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिएगा। तो ये हमने डो को लगाकर तैयार कर लिया है, ये आप देख सकते हैं। डो हमारा एकदम स्मूथ चिकना लगकर तैयार हो गया है। अब इसे हम 15 से 20 मिनट के लिए सेट होने के लिए छोड़ देंगे। 15 से 20 मिनट बाद हम इस डो को चेक करते हैं। तो ये डो हमारा अच्छे से सेट हो गया है, ये आप देख सकते हैं। अब इसकी फ्रेंड्स हम लोइयाँ बनाकर तैयार करेंगे। तो इसे हम लंबा लंबा दोनों हाथों से इस तरह से रोल कर लेते हैं और इसकी छोटी छोटी लोई तोड़कर तैयार कर लेते हैं। लोइयाँ तोड़ने के बाद हमें इसे गोल गोल लोई बनाकर तैयार कर लेनी है। इस तरह से दोनों हाथों के बीच में घुमाकर इस तरह से इसकी एक लोई बनाकर तैयार कर लेंगे। तो बिल्कुल इसी तरह से हम अपनी ये सारी लोई को बनाकर तैयार कर लेंगे। तो हमने लोई को बनाकर तैयार कर लिया है। जैसे हम चपाती बेल कर तैयार करते हैं, बिल्कुल इसी तरह से हम इसको बेल कर तैयार करेंगे। अगर ये डो चकले पर चिपके तो आप इसमें थोड़ा सी मैदा डालकर इसको बेल कर तैयार कर लें। और फ्रेंड्स, जैसे हम भटूरा बेल कर बनाते हैं, बिल्कुल इसी तरह से इसे बेल कर तैयार कर लेना है। और इसको हम ना ही ज़्यादा मोटा रखेंगे ना ही ज़्यादा पतला करेंगे, बिल्कुल इसी तरह से आपको बेल कर तैयार कर लेना है। तो ये हमने एक चपाती को बेल कर तैयार कर लिया है। तो बिल्कुल इसी तरह से हम अपनी ये सारी लोइयों की चपाती बनाकर तैयार कर लेंगे। तो मेरे पास कुछ छः से सात लोइयाँ थी, तो उसकी मैंने ये सारी चपातियाँ बनाकर तैयार कर ली है, ये आप देख सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, आपको इस तरह से सारी लोइयों को बनाकर बेल कर तैयार कर लेना है। फ्रेंड्स, पंजाब में इस रेसिपी को बहुत पसंद किया जाता है और फ्रेंड्स ये dehradun की भी famous recipe है। तो सारी लोइयों की चपातियाँ बनाने के बाद हम फिर से एक चकले पर इस चपाती को रखेंगे इस तरह से और इस पर थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे। ऑयल को हम सारी चपाती पर अच्छे से लगा देंगे। ऑयल लगाने के बाद हम इस पर सूखी मैदा को छिड़क देंगे इस तरह से।
हमें अच्छे से मैदा को छिड़क देना है। मैदा को अच्छे से छिड़कने के बाद हम इसके ऊपर दूसरी चपाती को रख देंगे इस तरह से। अब इस दूसरी वाली चपाती पर भी हम ऑयल लगाएंगे। तो ये हमने ऑयल अच्छे से चपाती पर लगा लिया है। थोड़ी सी मैदा को भी छिड़क देते हैं। और अब हम तीसरी चपाती को उसके ऊपर रखेंगे और इस तीसरी चपाती पर भी हम ऑयल लगाएंगे। ऑयल लगाने के बाद थोड़ी सी सूखी मैदा छिड़क देंगे। और फ्रेंड्स, ये katlambe हमारे अच्छे से पच जाएं तो इसके लिए हम इसके ऊपर छिड़केंगे अजवाइन। फ्रेंड्स, यहाँ पर हम तीसरी चपाती के बाद अजवाइन को छिड़क रहे हैं। अजवाइन का फ्लेवर इसमें बहुत अच्छा आता है और ये अजवाइन डाइजेशन करने में भी बहुत हेल्पफुल रहती है, यानी कि इन कतलम्बों को हम अच्छे से पचा पाएंगे। आप चाहें तो सारी परतों पर अजवाइन को छिड़क सकते हैं, लेकिन हमने तीसरी चपाती पर अजवाइन को छिड़का है। तो हम फिर से चपाती को इसके ऊपर रखते हैं और इस पर भी हम ऑयल और थोड़ी सी मैदा और अजवाइन छिड़कते हुए इसे प्रेस कर देंगे। तो हमने एक के ऊपर एक रखते हुए सात चपातियों को अजवाइन, ऑयल, मैदा लगाते हुए इस तरह से इसे प्रेस कर देना है। तो ये हमारी टोटल सात चपातियाँ हैं। सो फ्रेंड्स, पहले आपको सात चपातियाँ तैयार कर लेनी है और एक दूसरे के ऊपर रखते हुए ऑयल मैदा छिड़कते हुए इस तरह से इसे प्रेस कर देना है और इसे भी अब हम बेल लेंगे और इसकी एक पतली सी सीट बनाकर तैयार कर लेंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, katlambe हमारे ढेर सारी परतों के साथ तैयार होने वाले हैं। आप वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, पसंद आए तो अपनी फैमिली फ्रेंडों के साथ ज़रूर से शेयर कीजिएगा। तो ये पतली सी सीट हमने बेल कर तैयार कर ली है, ये आप देख सकते हैं। इस सीट को आपको एक जैसा बेल कर तैयार कर लेना है। जहाँ भी आपको ये मोटी परत दिखे वहाँ पर आप इसको बेल कर पतला कर लें और इसकी एक पतली सी सीट बनाकर तैयार कर लें। इसकी भी फ्रेंड्स हम लोइयाँ बनाकर तैयार करेंगे। तो ये आप देख सकते हैं पतली सी सीट हमने बनाकर तैयार कर ली है। अब हम पिज़्ज़ा कटर या फिर नाइफ लेंगे और इसको कट करेंगे। तो इसको हम लंबा लंबा कट करेंगे एक डेढ़ इंच की अभ्यास में। तो इस तरह से आपको इसको कट कर लेना है। कट करने के बाद आपको एक साइड की इस तरह से इस परत को उठाना है और इसे फोल्ड करते हुए इसकी लोई बनाकर तैयार कर लेनी है। इस तरह से इसको हम बीच में इस तरह से प्रेस कर देंगे और थोड़ी सी अजवाइन रखकर हम इसे प्रेस कर देते हैं। तो इस तरह से हमारी ये एक लोई बनकर तैयार है। इस तरह से बने हुए katlambe ढेर सारी परतों के साथ तैयार होते हैं। तो दूसरी लोई भी हम बिल्कुल इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेते हैं। इसको भी हमने रोल कर लिया है और इसे भी हम इस तरह से प्रेस कर देंगे और बीच में थोड़ी सी अजवाइन रखते हुए इसे प्रेस कर देंगे। तो ये दूसरी लोई भी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। तो बिल्कुल इसी तरह से हमने अपनी ये सारी लोई को बनाकर तैयार कर लेना है।
बस आप एक बार इन लोइयों को बनाकर तैयार कर लें तो katlambe बनाने में ज़रा सा भी टाइम नहीं लगेगा। katlambe खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आप इन कतलम्बों के आगे भटूरे भी खाना भूल जाएंगे। तो ये आप देख सकते हैं लोई हमारी देखने में कितनी सुंदर लग रही है। अब हम फिर से चकले पर लोई रखेंगे और इसे बेल कर तैयार करेंगे। जैसे हम भटूरा बेल कर तैयार करते हैं, बिल्कुल इसी तरह से इसे भी बेल कर तैयार कर लेना है। इसको हम बहुत ज़्यादा पतला नहीं रखेंगे, ना ही बहुत ज़्यादा मोटा रखेंगे, मीडियम साइज का बेल कर तैयार करेंगे। अगर आपका डो बहुत ही अच्छा लगा होगा तो आप बहुत ही अच्छे तरीके से आप कतलम्बों को बनाकर तैयार कर सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, कतलम्बों को बनाना तो इजी है, बस हमारा डो अच्छे से लगा होना चाहिए और डो लगाने के बाद हमारी लोइयाँ भी बहुत ही अच्छी बनकर आनी चाहिए, तभी आपकी ढेर सारी परतों के साथ ये katlambe बनकर तैयार होंगे। तो एक katlambe को हमने बनाकर तैयार कर लिया है, ये आप देख सकते हैं। ना ही इसे हमने ज़्यादा मोटा रखा है, ना ही ज़्यादा पतला है, बिल्कुल मीडियम साइज का बेल का तैयार किया है। तो बिल्कुल इसी तरह से हम दूसरे katlambe को भी बेल का तैयार कर लेते हैं। और इसको बेलने में ना ही हमने ऑयल का इस्तेमाल किया है, ना ही सूखी मैदा का इस्तेमाल किया है। बिना ऑयल और मैदा के ही हमने इसको बेल कर तैयार किया है। ये दूसरा भी katlambe हमारे बनकर तैयार हो चुके हैं, ये आप देख सकते हैं। बहुत ही अच्छे katlambe दिख रहे हैं। तो इस तरह से हमने ये चार katlambe बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब हम इन कतलम्बों को तलेंगे। और फ्रेंड्स, बिल्कुल इसी तरह से हम पकवान की recipe भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। पकवान की recipe मैं पहले आपसे शेयर कर चुकी हूँ, आप चाहें तो मेरे चैनल पर जाकर विजिट कर सकते हैं। तो ये हमने katlambe तलने के लिए पहले ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया था। ऑयल आपका ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, मीडियम टू लो फ्लेम पर ही हम कतलम्बों को तलकर तैयार करेंगे। ऑयल आपका एकदम मीडियम गर्म होना चाहिए और गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे। और जैसे ही ये कतलम्बा ऊपर की तरफ तैरना शुरू हो जाए वैसे ही हम इसे पलट देते हैं। इसे अलट पलट करते हुए अच्छी गोल्डन ब्राउन चित्ती आने तक फ्राई करेंगे। फ्रेंड्स, इन कतलम्बों को हमने मीडियम टू हाई फ्लेम पर तलकर तैयार किया है। सो फ्रेंड्स, कतलम्बों पर अच्छी गोल्डन ब्राउन चित्ती आ गई है। देखने में ये katlambe कितने क्रिस्पी टेस्टी लग रहे हैं। तो ये आप देख सकते हैं आगे पीछे दोनों साइड हमने कतलम्बों को अच्छे से सेक कर तैयार कर लिया है। और ये katlambe फूलते नहीं हैं फ्रेंड्स, इन्हें हमें बिल्कुल इसी तरह से तलकर तैयार करना है। तो जैसे ही आपका एक कतलम्बा तैर कर ऊपर आ जाए वैसे ही आप इसे पलट दें और इसे अच्छी क्रिस्पनेस आने तक सेक कर तैयार करेंगे। तो इसे भी हमने अलट पलट करते हुए सेक कर तैयार कर लिया है। इस डिश को बनाना बहुत आसान है, बस हम थोड़ा सा ध्यान रखें कि पहले तो आपको डो को अच्छे से स्मूथ लगा कर तैयार करना है और उसके बाद लोइयां बनाकर सात चपाती बेल कर तैयार कर लेनी है और फिर से लोई बनाकर आपको इस तरह से बेल लेना है। तो ये चार katlambe हमारे बनकर तैयार हो चुके हैं। आप चाहें तो इन्हें चाकू से काट कर या फिर हाथ से इस तरह से तोड़कर इन्हें सर्व कर सकते हैं।
और ये आप देख सकते हैं katlambe हमारे बहुत ही क्रिस्पी परतों वाले बनकर तैयार हुए हैं। और इन कतलम्बों को सर्व किया जाता है छोले की सब्जी के साथ। जी हाँ फ्रेंड्स, dehradun में इन कतलम्बों को छोले की सब्जी के साथ सर्व किया जाता है। मैं पहले आपसे दो तरह के छोले की recipe शेयर कर चुकी हूँ, आप चाहें तो मेरे चैनल पर जाकर विजिट कर सकते हैं।
सो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको ये मेरी वीडियो? आई होप कि जरूर से पसंद आएगी। पसंद आए तो इस बार को जरूर से ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके जरूर से बताइएगा।
recipe इस होली पर कि आपको ये मेरे katlambe ki recipe कैसी लगी। तो अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हम एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye. Thanks for watching my video all friends, bye bye.